नमस्कार आप देख रहें मारकेट टाइम्स टीवी मैं हूँ आपके साथ शालिनी शुरुआ सब कॉमेडिटी बजार से अमेरिका और उसके सयोगी देश रूस से कच्चे तेल के आयात पर प्रतिबन लगा रहे हैं वही रूस की रोस्नेफ्ट कंपनी ने सस्ते कच्चे तेल के लिए दो भारती कंपनियों के साथ करार करने से मना कर दिया है रोस्नेफ्ट कंपनी का कहना है कि उसने कुछ अन्य देशों के साथ कच्चे तेल के सप्लाई एग्रीमेंट किया है सरकार ने फसल वर्ष 2022-23 के लिए खरीब फसलों के MSP में 5-9 पीस दी बढ़ोती कर दी है मंत्री मंडली समीती की बैठक में आज दलहन और तिलहन खास तोर पर मूंग, सोयबीन और सुरज मुखी बीच के MSP में सबसे अधिक इजापा किया गया है भारत ने चीनी निर्याद के मामले में रिकॉर्ड बना लिया है, भारत ने सितंबर में समाप्त मार्केट ये 2021-22 में ये तक 86 लाग टन चीनी के निर्याद के रिकॉर्ड को पार कर लिया है बतादे कि भारत दुनिया के सबसे वड़े चीनी उत्पादक और निर्याद तक देश में शामिल है भारत सरकार ने गेहूं के निर्याद पर रोक लगा दी है तब से भारत से सीधे गेहूं का निर्याद एक तरफ से ही प्रभावित हुआ है इसलिए वेश्प्रिक स्तर पर गेहूं की कीमतों में तेजी आई है इस बीच के इन्द सरकार एक एहम फैसला लेने की तयारी में है सरकारी सूत्रों के मताविक भारत सरकार जल्भी 12 लाग तन गेहूं के निर्याद को हरी जंडी दे सकती है पंजाब में रहने वाले शराब प्रेमियों को नई सरकार ने कुछ ही महीनों के भी तर बड़ा तौफा दिया है मुख्यमंत्री भगवतमान की अगुवाई वाली आम आदमी पार्टी सरकार ने राजमिन नई अपकारी नीती को मन्जूरी दी है नई नीती के अमल में आते ही पंजाब में शराब की कीमते 40% तक कम हो जाएंगी वहीं सरकार को उमीद है कि नई नीती से उसे 9,647.85 करोड रुपे का राज्यस प्रप्राप्त हो सकता है साओधी अरब ने एश्याई देशों की मुश्किले और बढ़ा दी हैं दरसल दुनिया के सबसे बड़े तेल निर्या तक देश ने एश्याई देश के लिए कच्चे तेल की कीमत में बड़ा इजाफा किया है जुलाई महीने के लिए एश्याई देशों के लिए अरब लाइट क्रूड ओयल के अधिकारिक बिक्री मूल में 2.1 दॉलर प्रती बैरल की बड़ा उत्रिक की गई है वहीं साओधी अरब के इस फैसले से भारत को भी बड़ा ज्टका लगा है क्योंकि भारत साओधी अरब के बड़ी मात्रा में तेल आयाद करता है ग्लोबल मार्केट में कच्चे तेल की लगातार बढ़ती कीमत एक बार फिर पेट्रॉल डीजल की कीमतों पर संकर्ट का बादल बनी हुई है क्रूड ओयल का भाव 123.9 डॉलर प्रती बैरल के अपडेट हुआ है जबकि ओपेक बास्केट में भी कच्चे तेल का भाव 123.2 डॉलर प्रती बैरल पहुँच गया है मोधी सरकार द्वारा कुछ तिलहन फसलों के MSP को बढ़ाये ज़ाने के वीच दिली तेल तिलहन बजार में सरसो मोंगफली सोयवीन तेल तिलहन बिनौला सीप्यो और पामोलियन तेल सहीत अधिकांश तेल तिलहनों की कीमते तेजी दर्शाते हुए बंद हुई डॉलर के मुकाबले रुपए में इतिहासिक गिरावट देखी जा रही है जो एक डॉलर के मुकाबल रुपए का सबसे निशला लेवल है आरबी आई ने 2022-23 में अपने महंगाई दर के अनुमान को 5.7 फीसदी से बढ़ाकर 6.7 फीसदी कर दिया है यानि महंगाई दर के अनुमान में आरबी आई ने एक फीसदी की बढ़ोत भी कर दी है तो कॉमेडिटी वजार से जुड़ी बड़ी खबरों में अभी बस इतना ही लेकिन और बड़ी खबरों के लिए बने देगे मार्के टाइम्स ट्रीवी के साथ मुझे दीजे जाजत नमस्कार